नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको पेशाब की नली की सिकुड़न के लिए, जिसे हम लोग इंग्लिश में urethral Stricture बोलते हैं, इसके लिए एक homeopathic combination मैं आपको बनाना सिखाऊंगा, जिस कॉम्बिनेशन से आपको urethral Stricture की प्रॉब्लम में आपको काफ़ी हद तक राहत आपको मिल जाएगा। तो मैं dr Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel homeo care tips पे। दोस्तों, urethral Stricture क्या होता है, मेरे ख्याल से ये तो आपको पता ही होगा कि पेशाब की जो नली होती है, जिसे हम लोग इंग्लिश में यूरेथ्रा बोलते हैं, यूरेथ्रा में एक सिकुड़न सी आ जाती है, एक नैरोनेस सी आ जाती है, और जिसके कारण आपको पेशाब करते वक्त आपको जलन होती है, दर्द होती है, आपका पेशाब जो है बूंद बूंद गिरता है, ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरता है, आपको जोर लगाना पड़ता है, आपको सामने की तरफ झुकना पड़ता है, आपको बैठ कर पेशाब करना पड़ता है। तमाम प्रॉब्लम्स आपको जो है सामने आता है इस urethral Stricture के कारण से। और भी अगर आपको अच्छी तरह पता करना है कि urethral Stricture क्या होता है, तो इस टॉपिक के ऊपर मेरे इस चैनल के ऊपर ऑलरेडी तीन तीन वीडियो मौजूद है। एक वीडियो में हमने ये बताने का प्रयास किया है कि urethral Stricture क्या होता है, एकदम थॉरली समझाया है। बाकी दो वीडियो में हमने केस बताया है कि पेशेंट का प्रॉब्लम कैसा था जब urethral Stricture के लिए हमारे पास ट्रीटमेंट कराने के लिए आए थे, और ट्रीटमेंट करने के बाद आफ्टर फोर मंथ कैसे उनका प्रॉब्लम सॉल्व किया गया, उसके बाद कितना बेटर फील कर रहे हैं, ये प्रूफ के साथ बताया गया है। तो अब दोस्तों ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए सीधा मैं आपको homeopathic combination बनाना सिखाऊंगा urethral Stricture के लिए। दोस्तों, इस कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए आपको पांच homeopathic medicine की जरूरत पड़ेगी, जो कि आपको तीस तीस एम एल का लेकर आना है, और उसी के साथ आपको एक दो सौ एम एल की एम्प्टी कंटेनर की जरूरत पड़ेगी। और ये दो सौ एम एल की कंटेनर के अंदर आपको यह पांचों की पांचों थर्टी एम एल की जो मेडिसिन आप लेकर आए हैं, इसको आपको डाल लेना है, मिक्स कर लेना है आपस में। मैं मेडिसिन का नाम बताता हूँ, आप एक बार देख लीजिए, साथ ही साथ मैं आपको पिक्चर भी लगा देता हूँ, वो भी आप देख लीजिए। तो इस कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए जिन मेडिसिन का जरूरत पड़ेगी उसका नाम है thallus P BP mother tincture, Pareira breva mother tincture, Petroselinum sativum mother tincture, Chimaphila mother tincture, और लास्ट जो मेडिसिन है उसका नाम है इक्विस्टम हाइमल मदर टिंचर। तो इस पांचों ही मेडिसिन को आप उस दो सौ एम एल की बॉटल में डालकर रख दीजिए, और जब भी आप इसका इस्तेमाल करेंगे, आप इसको थोड़ा सा सेक करके, थोड़ा सा हिलाकर पच्चीस पच्चीस बूंद सुबह, दोपहर, शाम खाना से पहले आप दस मिनट पहले आप जो है इसको लेंगे पच्चीस पच्चीस बूंद हाफ कप या एक कप नॉर्मल पानी के साथ मिलाकर। और इस तरह से इस कॉम्बिनेशन को आप चार महीने इस्तेमाल करें, लगातार कंटिन्यू चार महीना आप इस्तेमाल करें, और धीरे धीरे आप देख पाएंगे कि इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से आपके urethral Stricture की समस्या में काफ़ी हद तक आपको राहत पड़ना स्टार्ट हो गया है। आप देख पाएंगे कि आपका पेशाब का फ्लो काफ़ी हद तक बढ़िया हो गया है, बहुत सही हो गया है पहले से, उसमें कोई जलन नहीं है, दर्द नहीं है, आपको ज़्यादा फोर्स भी नहीं लगाना पड़ रहा है पेशाब करने के लिए, और ना ही आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है पेशाब करने के लिए, अपना ब्लडर को पूरी तरह एम्प्टी करने के लिए। तो urethral Stricture के लिए ये कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया होता है, बहुत ही फायदेमंद होता है। मैंने आज तक बहुत लोगों में इस कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करके देख लिया है, इससे बहुत ही बढ़िया फायदा होता है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आता है। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं, और अगर आपको इस टॉपिक के रिगार्डिंग मुझसे और कोई जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपको वहां पर रिप्लाई दे दिया जाएगा। So thank you very much and have a good day.